अर्थव्यवस्था में सुस्ती और बढ़ती बेरोजगारी के बीच मोदी सरकार आज आम बजट पेश करने जा रही है। मोदी सरकार 2.0 का यह दूसरा बजट होगा। सरकार के सामने तमाम चुनौतियों के बीच बजट ने इस बार मिडिल क्लास व्यापारियों को बड़ी उम्मीदें हैं। वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने अपने बजट भाषण के दौरान कहा कि देश को नई दिशा देने का प्रयास किया जा रहा है। युवाओं को रोजगार देने के लिए कटिबद्ध है। जीएसटी लागू करना सरकार का ऐतिहासिक फैसला है। देश की अर्थव्यवस्था की नींव मजबूत है। देश हमारी आर्थिक नीतियों पर भरोसा करता है। हम भविष्य में गांव को और रोजगार देंगे। उन्होंने कहा कि भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने का लक्ष्य है। छह दशमलव ग्यारह करोड़ किसानों के लिए बीमा योजना है। पशुपालन, मछली पालन पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। किसानों को पीएम किसान योजना का लाभ मिल रहा है। किसानों के लिए सोलह सूत्रीय प्लान बनाया गया है। उन्होंने कहा कि जल संकट से जूझ रहे सौ जिलों पर विशेष ध्यान देने, 20 लाख किसानों के लिए सोलर योजना लाएंगे। पंचायत स्तर पर वेयर हाउस बनाए जाएंगे। किसानों के लिए कुसुम योजना लागू की जाएगी। पानी की कमी वाले 16 जिलों के लिए विशेष प्लान बनाया जाएगा। केमिकल खाद की बजाय जैविक खाद के इस्तेमाल करने पर जोर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि ग्रामीण क्षेत्र में फोकस करते हुए 2025 तक दुग्ध उत्पादन दोगुना करने का लक्ष्य रखा। सागर मित्र योजना के तहत मछली पालन को बढ़ावा मिलेगा। इसके लिए तटीय इलाकों में ब्लू इकोनॉमी को बढ़ावा देंगे। उन्होंने कहा कि देश के प्रत्येक घर तक पानी पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.